नमस्ते दोस्तों, होली आने में दो तीन दिन बाकी है। होली का माहौल घर में हो चुका है। तो मेरे घर वालों को सबसे ज़्यादा होली पे दही बड़े अच्छे लगते हैं, तो उन्होंने पहले ही फरमाइश कर दी दही बड़ा खाने के लिए। तो मैं सोची क्यों ना दही बड़े बना रही हूँ, तो अपनी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँ। बिल्कुल फूली फूली दही बड़े मैं किस तरह से बनाती हूँ, बीच में देख सकते कितनी स्पंजी हमारी जो दही बड़े हैं वो बने हैं। यहाँ पर मैंने उड़द दाल को रात भर के लिए भिगो दिया है। आप चाहें तो चार से पाँच घंटे तक भिगो लें। इस भिगी हुई दाल को हम अच्छे से धो लेंगे। ऐसे तो मैं धोकर ही इस दाल को भिगोने के लिए रखी थी। तो हम यहाँ पर एक मिक्सी का जार लेंगे और हमने जो उड़द की दाल धो कर रखी थी वो हम मिक्सी के जार में डाल देंगे। इस उड़द की दाल को पीसने के लिए हम बहुत ही कम पानी का यूज करेंगे। अगर ज़रूरत हो तब पानी डालें, नहीं तो ऐसे ही पीस जाए तो अच्छी बात है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने उड़द की दाल को इस तरह से पीस लिया है। देख सकते हैं उड़द की दाल बिल्कुल चिकने पेस्ट की तरह ये पीस के तैयार हुआ है। अब हम दाल के पेस्ट को एक बॉल में निकाल लेंगे। फूली फूली और स्पॉन्जी दही बड़ा बनाने के लिए बस एक ही ट्रिक है कि इस पीसी हुई दाल को आपको अच्छे से फेंटना है। तब तक फेंटना है जब तक कि आपकी पेस्ट बिल्कुल रुई जैसी हल्की ना होने लगे। तो इसे फेंटने में आपको सात से आठ मिनट लग सकते हैं। तो थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो आपके भी दही बड़े फूले फूले बन के तैयार हो जाएंगे। जैसे जैसे दाल अच्छे से फिटती जाएगी आप देखेंगे कि आपका हाथ हल्का चलने लगेगा। तो दाल अच्छे से हमारी फिटी है कि नहीं वो हम चेक कर लेते। तो यहाँ पर एक बॉल में आप पानी ले लें और थोड़ा सा दाल का पेस्ट इस पानी में डालें। अगर आपका जो दाल का पेस्ट है पानी के ऊपर इस तरह से तैरने लगे तो समझ जाए कि आपकी दाल अच्छे से फिटी हुई है। अगर तले में जाके दाल का पेस्ट बैठ जाए तो थोड़ी देर और फेंट ले। मैं जो दही बड़े बनाती हूँ थोड़ी सी मसालेदार बनाती हूँ। तो यहाँ पर मैं मसाले के डब्बे निकाल ली हूँ। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा ही नमक डालेंगे, दो से तीन चुटकी, ज़्यादा नमक का यूज अभी नहीं करेंगे। यहाँ पर दो से तीन चुटकी काली मिर्च, यहाँ पर हम एक चौथाई चम्मच अजवाइन लेंगे जिसे हम अपने हाथों में इस तरह से रगड़ कर डालेंगे। और यहाँ पर हमने आधा चम्मच चिली फ्लेक डाला है। आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर का भी यूज करें। इन सबको अच्छे से मिक्स कर दें, इससे अंदर तक मसाले का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अगर अभी तक आप सिंपल दही बड़े बनाते थे तो एक बार इस तरह से मसाले डाल के अंदर से दही बड़े बनाए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर मसाले डालकर अच्छे से हम फेंट लेंगे। तो यहाँ पर दही बड़ा तलने के पहले हम थोड़ी सी तैयारी कर लेते हैं। एक बाउल में हम पानी डालेंगे और इसमें भी हम थोड़ा सा नमक डालेंगे, बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे। और यहाँ पर हम तीन से चार चुटकी हींग डाल देंगे और पानी में हम हींग और नमक को अच्छे से इस तरह से मिक्स कर कर हम इसे साइड में रख लेंगे। अब हम दही बड़े को तलने की तैयारी करेंगे। तो सबसे पहले हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और कढ़ाई को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। गर्म कढ़ाई में हम तेल डालेंगे और तेल को हमें तेल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। यहाँ पर तेल अच्छे से गर्म हो चुकी है तो दाल के पेस्ट को इस तरह से हाथ से हम तेल में डालते जाएंगे।
इस टाइम पर गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। इसे मीडियम फ्लेम पर हमें एक तरफ से अच्छे से जैसे ही इस तरह से फ्राई हो जाए तो उसे आप पलट लें। इसी तरह हम सभी तरफ से उलट पलट कर अच्छे से इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई कर लेना है। जैसे ही आपको लगे कि आपकी बड़े अच्छे से पक चुके हैं तो इसे आप तेल से बाहर निकाल लें। अगर मेरी ये दही बड़े की रेसिपी आपको पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। यहाँ पर एक बैच दही बड़ा को तलने के बाद मैंने दूसरा बैच भी तेल में डाल दिया है। तो तले हुए दही बड़े को हमें पानी में एक मिनट के लिए इस तरह से छोड़ देना है और हल्के हाथों से हमें निचोड़ लेना है। बहुत ज़्यादा हाथ दबा कर ना करें, नहीं तो आपकी दही बड़े टूट सकते हैं। तो ये हल्के ही हाथों से आपको ये करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो दूसरा बैच है बड़े का वो भी निकल के तैयार हो चुका है। यहाँ पर हम इसे भी इसमें डालेंगे और इसे भी थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे और हल्के हाथों से इस तरह से दबाते हुए हम सारे बड़े को प्लेट में निकाल लेंगे। इस बड़े को आप बिना दही में मिक्स किए हुए एक सप्ताह तक फ्रिज में रख कर जब इच्छा हो हल्के गुनगुने पानी में आप इस तरह से सोख करके और उसे फिर से निचोड़ के और आप दही में मिक्स करके दही बड़े को खा सकते हैं। तो चलिए अब हमारे जो बड़े हैं बन के तैयार हो चुके हैं। चलिए मैं बड़े को आपको बीच से काट के दिखा देती हूँ कि हमारे बड़े कितने स्पॉन्जी बने हैं। देख सकते हैं बिल्कुल जाली से भरी हुई है। यहाँ पर मैंने सारे दही बड़े को तल के तैयार कर लिया है। तो चलिए अब इसकी प्लेटिंग करना शुरू करते हैं। दही बड़े के लिए जो दही यूज करें वो फ्रेश दही यूज करें, खट्टी दही का यूज ना करें। तो ऊपर से हम इसमें काला नमक डालेंगे और मीठी चटनी हम इसमें डालेंगे। यहाँ पर मैंने इमली की चटनी बनाई थी। अगर इमली की चटनी की रेसिपी देखनी है तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। आप एक बार इमली की चटनी बना लेंगे तो साल भर तक उसे आप स्टोर कर कर रख सकेंगे। तो यहाँ पर मैं धनिया और पुदीने की चटनी बनाई थी, वो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ। साथ में हम चाट मसाला डालेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पर मैं थोड़ी सी भुनी हुई जीरा का पाउडर डाली हूँ। ऊपर से नमकीन सेब डालेंगे और यहाँ पर हम अनार के दाने कुछ डाल देंगे ऊपर से। तो यहाँ पर हमारी जो दही बड़े हैं वो बन के तैयार हैं। तो इस होली पर इस तरह से आप दही बड़े घर पे ज़रूर बनाएं। और मेरी दही बड़े की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। मेरे घर वाले बहुत खुश हुए क्योंकि होली के पहले उन्हें दही बड़े खाने को मिले।